Hello friend, this is our next tutorial related to subject data structure. आज का हमारा टॉपिक है इसमें b tree insertion. तो b tree insertion में इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो हम प्रॉपर एग्जांपल में ही देखेंगे। प्रॉपर प्रॉपर्टीज क्या होती हैं इसके अलग से हम tutorial नहीं बना रहे हैं। तो इसमें हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है construct a B tree of order 3 by inserting numbers from 1 to 10। 1 से 10 तक हमें नंबर इंसर्ट करने हैं बी ट्री में, बी ट्री के प्रॉपर्टीज के थ्रू। तो अगर हम इस एग्जाम्पल को सॉल्व करते हैं, सॉल्यूशन इसका देखते हैं हम लोग। तो अगर हम बी ट्री की बात करते हैं तो यहाँ पर इसने ऑर्डर जो दिया है, हमें ऑर्डर दिया हुआ है 3, यानी जो m की वैल्यू है वो हमें कितनी दे रखी है 3। तो हमारे पास जो मैक्सिमम चाइल्ड कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम इसके जो चाइल्ड है वो हो सकते हैं 3। 3 हमारे मैक्सिमम इसमें चाइल्ड हो सकते हैं। और मैक्सिमम की कितनी हो सकती है, मैक्सिमम की किसी नोड के अंदर जो हो सकती है वो होती है m-1, यानी कितने हो सकते हैं 3 - 1 यानी 2। यानी किसी भी एलिमेंट में मैक्सिमम जो कीज होंगी वो कितनी होंगी हमारी 2 होंगी। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो हमें एलिमेंट इंसर्ट करने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10। और इस बी ट्री में हमें ये याद रखना है कि जो वैल्यू होंगी वो एक सॉर्टेड ऑर्डर में होंगी और इसी सीक्वेंस के अंदर हमें इंसर्ट करना है। वो लेफ्ट में जाएगा, राइट में सॉर्ट होगा, तो सॉर्टिंग ऑर्डर के थ्रू ही इंसर्ट भी हमें करना है। यह हम एग्जाम्पल में अभी देखते हैं। तो वो सबसे पहला अगर फर्स्ट स्टेप की बात करें तो सबसे पहले 1 आया, तो हमें अगर एलिमेंट की बात करें तो जो हमारा रूट एलिमेंट है वहां पर 2 एलिमेंट आ सकते हैं, बट अभी स्टार्टिंग में 1 आया तो 1 हमारे यहाँ पर एक्सेस हो जाएगा। दूसरी कंडीशन आई, अब जैसे ही 2 आया तो मैक्सिमम हम एलिमेंट कितने कीज जो है एक नोड के अंदर कितने लगा सकते हैं 2। तो अभी तो एक ही एलिमेंट है यहाँ पर, यानी ये 2 वैल्यू भी हमारी क्या हो जाएगी यहाँ पर स्टोर हो जाएगी। नेक्स्ट थर्ड स्टेप में जब क्या आया हमारे पास 3 आया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, अब 3 को हम यहाँ पर इंसर्ट करना था हमें 3 को, बट ये कंडीशन क्या हो गई रॉन्ग हो गई, क्योंकि इसमें मैक्सिमम की कितनी आ सकती है 2 आ सकती है। उस कंडीशन में क्या होगा, ये क्या होगा इसके मिड से स्प्लिट हो जाएगा, स्प्लिट हो जाएगा यानी 2 से ये स्प्लिट हो जाएगा, 2 एज अ रूट नोड बन जाएगा, 2 चला जाएगा ऊपर और 1 इसके लेफ्ट में चला जाएगा और 3 इसके क्या चला जाएगा राइट में चला जाएगा। और यहाँ पर जो हो जाएगा ये भी 2 पार्ट में और ये भी 2 पार्ट में हो जाएगा। आप इसको सीक्वेंस के थ्रू भी बना सकते हैं, जैसे यहाँ पर केवल 1 रखा आपने, यहाँ पर क्या आया हमारे पास 1 एंड 2, तो आप सर्कल के थ्रू भी बना सकते हैं इसको, इस फॉर्म में प्रॉपर तरीके से बना सकते हैं जिससे आपको पता चले कहां पर कौन सा नोड एक्सेस होना है अभी। इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया 4, फोर्थ स्टेप में आया हमारे पास 4, तो 4 जाना कहाँ है 2 से ग्रेटर है, अब सॉर्टेड ऑर्डर में भी देखना है, तो 3 के बाद आएगा वो, 3 के बाद यानी यहां पर जो हो जाएगा वो हमारा 4 एलिमेंट जो हो जाएगा वो कहां पर स्टोर हो जाएगा, ये 1 है, इसके आगे कुछ नहीं है अभी वैल्यू, और यहाँ पर जो हो जाएगा हमारा 3 एंड 4 यहाँ पर चला जाएगा। नेक्स्ट एलिमेंट आया 5। अब 5 जब आया तो 5 को होना था यहाँ पर, बट जैसे ही 5 यहाँ पर आएगा तो ये कंडीशन जो होगी फिर से मैक्सिमम की जो होती है 2 से ज्यादा हो जाएंगी। तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये फिर से यहाँ से स्प्लिट होगा, 4 चला जाएगा ऊपर, यानी ये चला जाएगा रूट के पास, यानी 4 यहाँ से यहाँ स्वैप हो जाएगा और इस ये क्या हो जाएगा हमारा 4 की जगह पे अब जो आ जाएगा वो आ जाएगा 5, एंटर हो जाएगा। तो अगर हम 5 स्टेप की बात करते हैं तो क्या होगा हमारा, ये 2 के साथ चला जाएगा यहाँ पर 4, इधर तो हमारा 1 था ही, 1 था, बट इसके साथ अभी कुछ कोई एलिमेंट नहीं है 1 के साथ। ये 2 के जो मिड में आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा 3, और 4 के बाद जो एलिमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा 5। अभी मैक्सिमम 3 एलिमेंट हो सकते, मैक्सिमम चाइल्ड जो हो सकते हैं वो इसके 3 हो सकते हैं, तो कंडीशन हमारी यहाँ पर अभी ट्रू है। नेक्स्ट एलिमेंट आया हमारा 6। तो 6 जैसी एलिमेंट इंसर्ट होगा तो इंसर्ट होने के लिए वो क्या जाएगा, 4 से ग्रेटर है, 5 5 से भी ग्रेटर है, तो 6 हमारा डायरेक्ट इंसर्ट हो जाएगा 2 4 1, यहाँ पर आई वैल्यू 3, यहाँ पर वैल्यू आएगी 5 एंड ये 6 हमारा इंसर्ट हो जाएगा। तो ये इतनी कंडीशन तो ये हो गई। इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया हमारा 7। तो जैसे ही 7 आएगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, जैसे ही 7 आया तो यहाँ पर 7 ने इंसर्ट होना था, बट उस कंडीशन में ये रॉन्ग हो जाएगा, मैक्सिमम की जो हो जाएंगे वो 2 से ज्यादा हो जाएंगे। उस कंडीशन में ये 6 जो होगा वो चला जाएगा ऊपर, स्प्लिट हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। जब 6 यहाँ आएगा तो उस कंडीशन में ये कंडीशन फिर से रॉन्ग हो गई, तो उस कंडीशन में भी क्या होगा, ये फिर से यहाँ से स्प्लिट होगा, 4 चला जाएगा टॉप में। तो 7th step में जो हो जाएगा वो आ जाएगा 4 हमारा यहां पर आ जाएगा, इधर वैल्यू आ जाएगी आपकी 2, ये खाली रहेगा। इसके अलावा इधर जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी 6, ये भी खाली रहेगा। यहां पर वैल्यू आ जाएगी हमारी 1, यहां पर वैल्यू जो हो जाएगी वो आ जाएगी 3, यहां पर वैल्यू आएगी आपकी 5 और यहां पर जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 7। तो इस टाइप से ये एग्जीक्यूट होगा। तो ये बन जाएगा हमारा 7th step में 7 इंसर्ट हो जाएगा। अभी इसका भी एक खाली है, ये एक एक एलिमेंट अभी सबके खाली है, 1 का भी एक एलिमेंट अभी खाली है। नेक्स्ट एलिमेंट इंसर्ट हुआ हमारा 8। अब जैसे 8 आया तो 8 7 के बाद इंसर्ट होना है, तो स्पेस है तो वो डायरेक्ट इंसर्ट हो जाएगा, तो वैल्यू हो जाएगी हमारी 4 2 6 1 ये खाली है अभी, 3 ये भी ब्लैंक है, इसके अलावा ये 5 एक ब्लैंक है इसका, इधर आ जाएगा 7 और यहाँ पर आ जाएगी 8। अभी भी कंडीशन हमारी ट्रू है, ऑर्डर हमारा 3 है तो मैक्सिमम 2 एलिमेंट इसके अंदर हम स्टोर कर सकते हैं। अब जैसे ही 9 वैल्यू आई तो 9 को स्टोर होना है यहाँ पर, उस कंडीशन में फिर से रॉन्ग हो जाएगा। तो 9 जो होगा, जैसे ये 9 होगा तो ये यहाँ से स्प्लिट होगा, 8 चला जाएगा ऊपर और 9 जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा 8 के बाद एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो 9th वाली कंडीशन में क्या होगा हमारा, ये तो 4 ही रहेगा, यहाँ वैल्यू आ जाएगी 2, नेक्स्ट एलिमेंट आ जाएगा 6, ये वैल्यू वही रहेगी 1, ये खाली एलिमेंट, ये 3, ये हो जाएगा 5, सॉरी 5, यहाँ पर जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी 8, यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी 7, ये खाली है, और यहाँ पर जो वैल्यू आ जाएगी वो 9 आ जाएगा हमारी वैल्यू। इसके बाद लास्ट एलिमेंट है 10। 10th जब जैसे ही हमारा 10th insert होगा तो उस कंडीशन में हमारी क्या है, यहाँ पर जो है अगर हम बात करें यहाँ पर नेक्स्ट एलिमेंट इंसर्ट करने की, लास्ट एलिमेंट 10 आ रहा है तो 10 की कंडीशन में ये स्पेस बचा हुआ है क्योंकि जाना इसने यही है, तो उस कंडीशन में डायरेक्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। तो लास्ट हमारा जो प्रॉपर ट्री बनेगा वो इस टाइप से ट्री क्रिएट हो जाएगा। 2 6 8, सॉरी ये इसके पहले बनेगा, यहाँ पर आएगा 1, यहाँ पर आ जाएगा 3, ये वैल्यू हो जाएगी 5 7 और यहाँ पर जो एलिमेंट आ जाएगा वो आ जाएगा 9 एंड 10। तो ये बन जाएगा हमारा क्या, B tree. 1 to 10 insert करें हम लोग वैल्यू 1 to 10, तो ये सिंपल एक बी ट्री हमारा क्रिएट हो जाएगा। Thank you friends, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके। Thank you friend. Next tutorial में हम देखेंगे B tree deletion. Thank you friend. सही बनाइए।